हाँ तो अब हम लोग बात कर रहे हैं, कल हम लोगों ने क्या पढ़ा था? मैं थोड़ी देर के लिए मैसेज क्लोज करूँगा, ठीक है? मैं कल का जो डाउट्स है वो भी आज क्लियर हो जाएगा, ठीक है? डिलीट और ट्रंकेट में डिफरेंस बिल्कुल बिल्कुल आज पता चल जाएगा आपको डिलीट और ट्रंकेट में डिफरेंस क्या है वो भी मैं बताने वाला हूँ, ठीक है? तो थोड़े से आप लोग नजर डालेंगे किस पे, एसक्यूएल के फंक्शंस पे। फंक्शंस के बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है? मेनली एक न्यूमेरिक फंक्शन होता है, स्ट्रिंग फंक्शन होता है और डेटा फंक्शन होता है, ठीक है, जिसमें डेट फंक्शन। तो यहाँ पर कुछ फंक्शंस लिखे गए हैं, बट मैं ये नोट्स के फॉर्म में आपको देने वाला हूँ। आपको मैं थोड़ा यहाँ से एक एक करके मैं समझा देता हूँ कि कौन-कौन सा फंक्शन है। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे इसमें न्यूमेरिक फंक्शन, जिसे मैथ फंक्शन कहा जाता है, ठीक है। फंक्शंस में अगर हम बात करें सबसे पहले तो numeric function, numeric function that is nothing but math function. क्या है ये? Numeric function and that is math function. Math function में सबसे पहले यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है पावर फंक्शन। पावर फंक्शन और पावर फंक्शन यहाँ पर आप कह सकते हैं कि पावर, नॉर्मली यहाँ पर एक बात समझना है कि इस फंक्शन को यहाँ पर जो यूज किया जाता है, इसका आपको मैंने बताया कि केस सेंसिटिव का कोई इशू नहीं है, मतलब केस इनसेंसिटिव है, लोअर केस अपर केस कुछ भी हो सकता है, बट नॉर्मली फंक्शंस के केस में कॉमनली जो यूज होता है वो होता है आपका कैपिटल लेटर में लिखा जाता है, जिससे फंक्शन का एक आइडेंटिफिकेशन का पता चले। अदरवाइज इसको स्मॉल में भी लिखने से कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे एग्जाम में नॉर्मली ये कैपिटल लेटर लिख के आता है, इसलिए हम लोग उसी चीज को देखेंगे। पावर फंक्शन है एक्स कॉमा वाई, ठीक है। यहाँ पर एक्स और वाई क्या है? आर्गुमेंट है, मतलब यहाँ पर एक्स वाई क्या है? X to the power y है। तो पावर फंक्शन का जो यूज है वो ये है पावर के लिए, पावर एक्स कोमा वाई मतलब x to the power y. और यहाँ पर जब कमांड के फॉर्म में लिखा जाता है तो इसमें सेलेक्ट कीवर्ड यूज होता है, जैसे सेलेक्ट पावर, फिर मैं स्मॉल में लिख दिया, ऐसे दिक्कत नहीं है, सेलेक्ट पावर, और इसके बाद हम क्या यूज करेंगे, टू, मतलब जो भी आप आर्ग्यूमेंट आप चाहें, two three four, two comma three हमने दे दिया या टू कॉमा फोर, तो इसका जो आउटपुट होगा वो आउटपुट आ जाएगा two to the power three equal to eight, जब इस कमांड को एग्जीक्यूट करेंगे, इस स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेंगे तो। तो ये एक पावर फंक्शन है। ठीक, सिमिलरली एक फंक्शन होता है राउंड, ठीक है, एक फंक्शन जो है वो है राउंड फंक्शन, जो राउंड आपको डेटा देता है। राउंड डेटा कब जरूरत पड़ता है, जब हम लोग दशमलव में किसी डेटा को यूज करते हैं, जैसे पॉइंट में, ठीक है। तो यहाँ पर भी सेलेक्ट कमांड यूज होता है, सेलेक्ट राउंड, और यहाँ मान लीजिए हमारे पास है 25.621, ठीक है, और यहाँ पर हम चाहते हैं राउंड करना दो डिजिट्स को, ठीक है। तो ये नॉर्मली राउंड डेसिमल के बाद जो होता है, ये फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स में, जैसे दशमलव के बाद वाले नंबर को अगर हमने यहाँ पर दो लिखा तो ये दो डिजिट तक क्या करेगा, राउंड कर देगा। अगर हम एक लिखेंगे तो एक ही डिजिट राउंड होगा। इसका मतलब है कि यहाँ पर जब इसे एग्जीक्यूट किया जाएगा तो इसका आउटपुट जो होगा वो क्या होगा, आउटपुट होगा 25.6, ठीक है, 25.6 इसका आंसर होगा, क्योंकि दशमलव के बाद ये क्या करेगा, दो स्थान तक राउंड करेगा, ठीक है। तो ये तो क्लियर हो गया आपको। अगर यहाँ पर हम वन यूज करते, ठीक है, तो ये क्या करता, केवल वन डिजिट तक राउंड करता। यहाँ पर अगर सिंपली अगर हम बात करें कि केवल राउंड करने का, अगर उसमें हम दशमलव के बाद केवल एक ही नंबर यूज करते हैं तो उसको वो राउंड, सिंपली राउंड फंक्शन जो है उसको राउंड करके क्या कर देता है, जैसे एग्जांपल सेलेक्ट राउंड, 20.5 ठीक है? सेलेक्ट राउंड 20.5 अगर हमने केवल इस फ़ंक्शन को यूज़ किया तो ये यहाँ पर क्या करता है, अपने आप ये राउंड करके आउटपुट जो देगा 25 देगा। यहाँ पर एक बात ध्यान दे सेमी कॉलन हर जगह यूज़ करना है, जैसे यहाँ पे, ठीक है? तो ये क्या करेगा, इसका आउटपुट आ जाएगा, आउटपुट 20 ठीक है? पॉइंट फाइव को ये राउंड कर देता है अपने आप, ये 20 आ जाता है यहाँ पे, डेसिमल में वैल्यू आपको यहाँ प्रोवाइड कर देता है, ओके। इसके बाद देखिए पावर फ़ंक्शन है, राउंड फ़ंक्शन है, इसी तरीके से एक मॉड फ़ंक्शन है। मॉड फ़ंक्शन का यूज़ होता है, वो भी एक मैथमेटिक फ़ंक्शन है। तो तीन फ़ंक्शन यहाँ पर यूज़ किया जाता है, पावर, राउंड एंड मॉड, ठीक है। मॉड फ़ंक्शन आपको पता है मॉडुलस है, मतलब रिमाइंडर देता है। रिमाइंडर मतलब डिवीज़न के बाद जो रिमाइंडर बचता है, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें सेलेक्ट मॉड 21 कॉमा टू दे दिए, ठीक है। सेलेक्ट मॉड 21 कॉमा टू, तो यहाँ पर टू इंटू टेन ट्वेंटी होता है, दो दहा बीस, और एक रिमाइंडर यहाँ पर क्या बचता है, एक। तो ये केवल आउटपुट के रूप में क्या देगा, ये स्टेटमेंट केवल आउटपुट यहाँ पर आएगा, आउटपुट इक्वल टू वन। तो ये हो गया मॉड, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपको तीन फ़ंक्शन याद रखना है न्यूमेरिक फ़ंक्शन में, power, round and mod, okay. And इसके बाद अब यहाँ पर स्ट्रिंग के केस में बहुत सारा फ़ंक्शन होता है। स्ट्रिंग के केस में बहुत सारा फ़ंक्शन क्या होता है, जैसे सबसे पहले अगर हम देखेंगे स्ट्रिंग फ़ंक्शन के बारे में, तो आपको पता है कि स्ट्रिंग फ़ंक्शन मतलब ये कैरेक्टर्स को लेकर के है, कैरेक्टर्स के लिए अप्लाई होता है ये सारा फ़ंक्शन। और यहाँ पर एक फ़ंक्शन होता है, वो होता है U case. U case function जो है ये अपर केस के लिए है। ये क्या करता है, स्ट्रिंग को अपर केस में चेंज करता है। You case या यहाँ पर अपर भी लिखा जाता है, ये सेम फ़ंक्शन है, you case या अपर। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा बोरिंग जरूर लगेगा, बट एक एक करके क्लियर हो जाएगा, इसमें एक ही बार में याद हो जाएगा। ये मतलब या तो ये, नहीं तो ये, you case या अपर केस, और यहाँ पर स्ट्रिंग आप देंगे। ये एक सिंटेक्स हो गया स्ट्रिंग, जो भी स्ट्रिंग।
और ये क्या करेगा, ये फ़ंक्शन अपर केस में कन्वर्ट कर देता है। स्ट्रिंग को किस केस में कन्वर्ट करेगा? अपर केस में। जैसे अगर हम बात करें, यहाँ भी सेलेक्ट यूज़ होता है, सेलेक्ट यू केस, ठीक है, और यहाँ पर हम कोई स्ट्रिंग लिखते हैं, स्ट्रिंग ये लिखते हैं बीपीएससी बीपीएससी एग्ज़ाम, ठीक है। तो ये आउटपुट कन्वर्ट करके क्या दे देगा, सो सिंपल बीपीएससी एग्ज़ाम। मतलब इसने क्या किया, स्ट्रिंग को अपर केस में कन्वर्ट कर दिया। तो इसका सिंटेक्स सिंपल है, सेलेक्ट यू केस बीपीएससी, मतलब यहाँ पर स्ट्रिंग का यूज करेंगे, सेमीकॉलन से क्लोज कर देंगे, तो आउटपुट क्या दे देगा, अपर केस में कन्वर्ट करके आपको आउटपुट प्रोवाइड कर देगा। मतलब पूरा ही लेटर यहाँ पर क्या कर देगा, अपर केस कर देगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर लोअर या एल केस भी यूज होता है, ठीक है, एल केस या लोअर स्ट्रिंग स्ट्रिंग। तो ये जो कन्वर्ट करता है ये किसमें कन्वर्ट करता है, कन्वर्ट्स टू लोअर केस, ये लोअर केस में कन्वर्ट कर देता है। एग्जाम्पल सिमिलरली यहाँ पर select select L case, select L case, और यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, बीपीएससी एग्जाम, ठीक है। तो ये आउटपुट कन्वर्ट कर देगा लोअर केस में बीपीएससी एग्जाम, ठीक है। तो ये आपका स्ट्रिंग फंक्शन में यू केस मतलब अपर केस और एल केस, बस ये ध्यान रखना इसको लिखते कैसे हैं, बाकी तो इसका फंक्शन कुछ मुश्किल नहीं है, ठीक है। और इसके बाद एक यहाँ पर फंक्शन यूज होता है, वो लेंथ का यूज होता है, ठीक है। एक फंक्शन है वो है लेंथ। किसकी लेंथ को जानने के लिए, स्ट्रिंग के लेंथ को जानने के लिए हम लोग लेंथ फंक्शन का यूज करते हैं, ठीक है। L E N G T छूट गया, लेंथ फ़ंक्शन तो ये क्या करता है? लेंथ ऑफ़ द स्ट्रिंग ये रिटर्न करता है। Return length of the string मतलब कैरेक्टर के पूरे लेंथ को क्या करता है? रिटर्न करता है। ठीक है? जैसे अगर हम बात करें, यहाँ भी वही इसका भी सिंटेक्स होता है सेलेक्ट लेंथ और यहाँ पर हम लेंथ किसी चीज़ का लिखते हैं, जैसे हमने बीपीएससी लिख दिया। आजकल यही ज्वलंत मुद्दा है बीपीएससी एक सेकेंड। ओके तो यहाँ पर क्या किया इसने? लेंथ जो है आउटपुट में क्या देगा? आउटपुट इसका लेंथ कैलकुलेट करके मतलब चार कैरेक्टर है तो फोर यहाँ पर आउटपुट आ जाएगा। तो लेंथ फ़ंक्शन है। तो लेंथ फ़ंक्शन क्या करता है? सेलेक्ट लेंथ और बीच में आप क्या देंगे? स्ट्रिंग देंगे। उसी तरीके से आपको अगर किसी स्ट्रिंग का लेफ़्ट का पार्ट आपको क्या करना है? लेफ़्ट का पार्ट आपको डिस्प्ले करना है। तो इसके लिए एक लेफ़्ट फ़ंक्शन भी यूज़ होता है। बट इसमें आर्ग्यूमेंट देना पड़ता है कि आप लेफ़्ट से कितने कैरेक्टर को डिस्प्ले करना चाहते हैं। ठीक है, जैसे इसका सिंटेक्स हो जाता है लेफ़्ट और यहाँ पर स्ट्रिंग और यहाँ पर आपको साइज़ स्पेसिफाई करना पड़ेगा। साइज़ इन द सेंस की नम मतलब कितने नंबर तक आप डिस्प्ले करना चाहते हैं। जैसे अगर हमने यूज़ किया सेलेक्ट लेफ़्ट फ़ंक्शन कंप्यूटर और यहाँ पर साइज़ की जगह पर जैसे एन कितना आप प्रिंट करना चाहते हैं लेफ़्ट से तो हमने यहाँ पर लिख दिया फोर, ठीक है। लेफ़्ट लेफ़्ट कंप्यूटर स्ट्रिंग हो गया और फोर। इसका मतलब ये क्या करेगा, ये केवल इसमें से फोर कैरेक्टर को डिस्प्ले कर देगा। बट एक चीज ध्यान रखिए, यहाँ पर इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं ना इन्वर्टेड कोमा, ताकि सेपरेट करें।
तो सेलेक्ट लेफ़्ट और कंप्यूटर कॉमा फोर तो यहाँ पर आउटपुट क्या कर देगा ये? आउटपुट डिस्प्ले करेगा सी ओ एम पी मतलब लेफ़्ट से चार कैरेक्टर को डिस्प्ले कर देगा। तो स्ट्रिंग में रिटर्न करेगा क्या कैरेक्टर को? और उसी के साथ साथ आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं? राइट से भी अगर आप डिस्प्ले करना चाहें तो सिमिलरली लेफ़्ट की जगह पर कौन सा फ़ंक्शन यूज़ करेंगे? राइट फ़ंक्शन यूज़ करेंगे। ठीक है? तो लेफ़्ट से लेफ़्ट और राइट तो यहाँ पर कीवर्ड लेफ़्ट यूज़ करेंगे और सिमिलरली इसका अगर हम राइट वाला पार्ट देखें तो यहाँ पर राइट फ़ंक्शन यूज़ करेंगे। जैसे यहाँ पर सेलेक्ट राइट कंप्यूटर, ठीक है, और यहाँ पर हमने लिख दिया फाइव तो यहाँ पर केवल इसमें से क्या करेगा, कंप्यूटर में से राइट के पाँच कैरेक्टर को क्या कर देगा, डिस्प्ले कर देगा, ठीक है। तो पाँच कैरेक्टर इसमें क्या हुआ, P U T E R, P U T E R, मतलब इतना राइट के पाँच कैरेक्टर को क्या करेगा, रिटर्न कर देगा। तो यहाँ पर आपने देखा फ़ंक्शन कौन कौन सा, एक you case या अपर लिख सकते हैं, एल केस या लोअर लिख सकते हैं और स्ट्रिंग लिख सकते हैं। उसके बाद लेंथ, जो स्ट्रिंग या कैरेक्टर के लेंथ को डिस्प्ले कर देगा आउटपुट के रूप में, और लेफ्ट मतलब ये किसी कैरेक्टर या स्ट्रिंग के लेफ्ट जितना कैरेक्टर आप डिस्प्ले करना चाहते हो लेफ्ट से उतना डिस्प्ले कर देगा। राइट वाला जो फ़ंक्शन है वो क्या करेगा, राइट से डिस्प्ले कर देगा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से इसमें दोबारा आपको रिवीजन की भी नीड नहीं पड़ेगी, बस इतना ध्यान रखना है कि ये फ़ंक्शन होता है, ठीक है, लेफ्ट राइट या फिर अपर केस लोअर केस। अब यहाँ पर एक और फ़ंक्शन की अगर हम बात करते हैं वो है आपके डेट एंड टाइम फ़ंक्शन की अब हम बात करेंगे, ठीक है। डेट एंड टाइम फ़ंक्शन, बेसिकली डेट और टाइम के लिए इसमें सबसे पहला जो फ़ंक्शन यूज़ होता है कि अगर आपको चाहिए कि करंट सिस्टम का डेट एंड टाइम आपके सामने आ जाए तो इसके लिए आप क्या यूज़ करेंगे फ़ंक्शन? नाउ. ठीक है, जैसे इसका जो सिंटेक्स होगा यहाँ भी आप सेलेक्ट यूज़ करेंगे, सेलेक्ट नाउ, ठीक है, सेलेक्ट नाउ. तो ये फ़ंक्शन जो है डिस्प्ले करेगा करंट सिस्टम डेट, मतलब सिस्टम के डेट से क्या कर लेगा ये, फेच कर लेगा और इसके साथ साथ टाइम भी फेच कर लेगा, मतलब सिस्टम डेट एंड टाइम। तो ये तो हो गया एक फ़ंक्शन नाउ फ़ंक्शन. तो यहाँ पर कंफ्यूजन होता है फिर डेट फ़ंक्शन का क्या काम है। डेट फ़ंक्शन का काम है जो केवल डेट प्रिंट करेगा, ठीक है। और डेट फ़ंक्शन क्या करेगा, ये डिस्प्ले करेगा ओनली डेट, ठीक है। ये क्या डिस्प्ले करेगा, ओनली डेट डिस्प्ले करेगा। जैसे अगर इसकी हम एग्जांपल की बात करें तो इसका जो यूज होता है, आप एक बात समझिए, सेलेक्ट डेट नाउ, तो इसमें भी नाउ यूज होगा, लेकिन ये क्या करेगा, सेलेक्ट डेट, यहाँ पर डेट को बाहर रखेंगे, एक सेकेंड रुकिए, सेलेक्ट डेट नाउ. तो ये नाउ फ़ंक्शन किस लिए हो गया, करंट सिस्टम से करंट डेट और टाइम लेने का लेगा ये, और उसमें से केवल डेट पार्ट को, ओनली डेट पार्ट, डेट पार्ट मतलब only date will be displayed, will be displayed not time. Date और टाइम तो ये डिस्प्ले करेगा, करंट डेट और टाइम, सिस्टम के करंट और डेट और टाइम से नाउ फंक्शन। यहाँ पर डेट को जब हम यूज करेंगे तो यहाँ पर डेट फंक्शन के साथ हमें नाउ यूज करना पड़ेगा उसके अंदर, तब जाकर के ये क्या करेगा, तब जाकर के डिस्प्ले करेगा आउटपुट जैसे कि डेट, ठीक है। आउटपुट क्या करेगा, आपको डेट यहाँ पर डिस्प्ले कर देगा, ठीक है। सिमिलरली मंथ जो आपको करना है, ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि केवल मंथ डिस्प्ले हो, ओके, ओनली अगर आप चाहते हैं कि मंथ डिस्प्ले हो तो उसके लिए आप मंथ फंक्शन यूज करेंगे, बट यहाँ भी नाउ यूज करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे सेलेक्ट मंथ, सेलेक्ट मंथ नाउ, तो ये क्या करेगा, केवल मंथ, मंथ जैसे कि अभी मंथ कौन सा है, सेवेंथ है, तो ये केवल सेवन डिस्प्ले कर देगा, ओके। तो यहाँ पर डेट, मंथ, इस तरीके से अगर आप खाली आपको केवल ईयर डिस्प्ले करना है, इसमें से ओनली ईयर डिस्प्ले करना है, तो ये ईयर भी डिस्प्ले कर देगा, तो उसके लिए आपको यूज करना पड़ेगा। बट यहाँ पर एक बात समझिए, मतलब मेन फंक्शन अगर आप देखें तो यहाँ पर नाउ, डेट और यहाँ पर अब इस पे आते हैं, थोड़ा सा देखते हैं। जैसे एक एवरेज फंक्शन होता है, ठीक है, कुछ एडिशनल फंक्शन को देखते हैं। एक एवरेज फंक्शन होता है जो क्या करता है, रिटर्न द एवरेज वैल्यू, ठीक है। यहाँ पर एक काउंट फंक्शन यूज होता है, return the number of rows, ये नंबर ऑफ रोज को रिटर्न करता है, ठीक है। किसको डिस्प्ले करेगा, नंबर ऑफ रोज को डिस्प्ले करेगा। जैसे कि नंबर ऑफ रोज अगर काउंट करना है, और जैसे हमने बताया, जैसे हमने बताया कि जैसे एम्प्लॉय टेबल है, तो किसी टेबल के ही रोज को काउंट करेगा, तो इस टेबल के रोज को काउंट करना है तो यहाँ पर हम क्या यूज करेंगे, सेलेक्ट count star from employee, ये होगा इसका सिंटेक्स। क्या होगा इसका सिंटेक्स? होगा select count star from employee, मतलब एम्प्लॉय टेबल के सभी रो को काउंट करने के लिए काउंट फंक्शन। तो यहाँ पर काउंट फंक्शन का यूज क्या है? To calculate the number of rows of a particular table, और ऐसे में क्या करेगा, ये काउंट कर देगा। ओके, और जितना भी रो होगा वो रोज एम्प्लॉय टेबल का ये डिपेंड करता है, उतना ही क्या करेगा, डिस्प्ले कर देगा, जैसे चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। तो यहाँ पर आपने समझा count, return the first value, return the last value, max return the largest value, returns the smallest value, sum returns the sum, ये सब आपके टेबल्स में यूज हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे upper case, lower case, extract characters from a text file, length of a text field, round function, numeric field to the number of decimals, ठीक है, न्यूमेरिक फील्ड यहाँ से डिस्प्ले करेगा। Now function return the current system date and time and format how a field is to be displayed, ये फॉर्मेट फंक्शन है। ओके, तो इसके अलावा अगर हम बात करें, देखिए मैक्स फंक्शन का क्या यूज़ है। यहाँ पर जैसा हमने एक मैक्स फंक्शन देखा था, तो मैक्स फंक्शन का यूज़ है कि मैक्सिमम, जैसे सपोज कोई लिस्ट ऑफ प्राइस है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पर प्राइस है, एक्चुअल में क्या यूज़ है मैं बता रहा हूँ आपको। जैसे प्राइस होता है तो हम लोग क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं कि लोएस्ट प्राइस या हाईएस्ट प्राइस। तो यहाँ पर मैक्सिमम प्राइस जो होता है मैक्स फंक्शन से, और मिनिमम प्राइस जो होता है वो मिनिमम फंक्शन से। यहाँ पे प्राइस डिस्प्ले हो जाएगा टेन ट्वेंटी थर्टी, तो ये मैक्सिमम जब हम यूज़ करेंगे तो डिस्प्ले क्या हो जाएगा थर्टी। तो इस तरीके से मैक्सिमम वैल्यू को रिटर्न करता है वो मैक्स फंक्शन। तो यहाँ भी हम क्या यूज़ करते हैं, जैसे सपोज ये प्राइस कॉलम का नाम है प्राइस और हमें इसको सेलेक्ट करना है, और ये किस टेबल में है, ये हो सकता है टेबल प्रोडक्ट टेबल मान लिया इसको कि प्रोडक्ट टेबल में ये प्राइस है, ठीक है। तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, यहाँ भी सिलेक्ट फंक्शन यूज, मतलब सेलेक्ट यूज करना पड़ेगा स्टेटमेंट को। और क्या सेलेक्ट कर रहे हैं हम लोग, मैक्सिमम प्राइस को। तो हम क्या करेंगे, सेलेक्ट मैक्स प्राइस। सेलेक्ट हम क्या कर रहे हैं, मैक्सिमम प्राइस, यहाँ मैक्सिमम फंक्शन यूज करेंगे। एक सेकंड, कुछ मिस्टेक हो रहा है। सेलेक्ट मैक्स, यहाँ पर हम यूज करेंगे कि किस कॉलम से, तो मैक्स प्राइस फ्रॉम टेबल का नाम क्या देंगे, प्रोडक्ट। तो ये प्रोडक्ट कोई टेबल है, उसमें प्राइस कोई एट्रीब्यूट है, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है प्राइस एट्रीब्यूट होगा प्रोडक्ट में, और उस प्राइस एट्रीब्यूट से ये क्या करेगा, मैक्सिमम प्राइस को सेलेक्ट करेगा। तो यहाँ पर आपको क्या देगा, यहाँ पर देगा आउटपुट थर्टी। एक बार मुझे बताइए क्या समझ में आ रहा है आप लोगों को? थोड़ा सा ये आ, मतलब ध्यान देना है एक बार, ताकि कोई फंक्शन आ जाता है तो आप लोग आंसर कर पाए। अब इसका नोट्स वैसे देने का कोई बोरिंग थोड़ा सा लग रहा है मुझे पता है, बट यहाँ पर इसका नोट्स देने का तो कोई फायदा नहीं है। अगर हम ऐसे दे भी दें तो, इसलिए तो मैं समझा रहा हूँ, फंक्शंस तो बहुत सारे हैं, बट उसमें से जो इम्पोर्टेंट है, जो एनसीईआरटी को भी हमने देखा, तो जो एनसीईआरटी के आधार पर मुझे जितने इंपॉर्टेंट लगे वो सब मैं आपको करवा देता हूँ। अब देखिए फंक्शन ना बताया जाए तो कहिएगा नहीं बताया जा रहा है, फंक्शन तो बताना ही पड़ेगा। मेनली एग्जाम में अगर देखें तो नाउ, डेट, ठीक है, डेट फंक्शन, यहाँ पर मैक्सिमम भी आ जाता है, काउंट फंक्शन भी आ जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सम फंक्शन आ जाता है, ठीक है, सम आ जाता है, जो क्या करता है, सम कैलकुलेट करता है किसी पार्टिकुलर, अगर हम देखें तो किसी स्पेसिफाइड कॉलम का। उसमें अंतर इतना ही होता है कि हम क्या करते हैं, सेलेक्ट सम प्राइस फ्रॉम प्रोडक्ट। अगर हमें सभी प्राइस का सम निकालना हो, जितने भी प्राइस है दिए गए प्राइस, तो हम क्या करेंगे, जैसे हम कोई भी अगर, अगर देखें तो ऐसे बिलिंग में हम क्या यूज करेंगे, इसको यूज करेंगे, क्योंकि price product price product price, और लास्ट में हम क्या करेंगे, सम फंक्शन यूज करेंगे उस पार्टिकुलर कॉलम से जहाँ पे हम वैल्यू फेच करके रखेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, सम फ़ंक्शन यूज़ करेंगे, सम प्राइस फ्रॉम प्रोडक्ट। तो यहाँ पर क्या करेगा, ये सम आ जाएगा। जैसे अगर यहाँ पे है तो 30, 20, 50, 10, 60, ये आउटपुट क्या आ जाएगा, 60 आ जाएगा। तो सम फ़ंक्शन हो गया, यहाँ पे हमने आपको बता दिया max, minimum, sum, count, number of record count करता है। तो ये सब फ़ंक्शंस आपके हो गए, ठीक है। एवरेज फ़ंक्शन क्या करता है, एवरेज रिटर्न करता है। जैसे प्राइस का अगर एवरेज निकालना है या किसी भी वैल्यूज का, कोई एज ही क्यों ना हो, तो एज का एवरेज निकालना है तो हम एवरेज फ़ंक्शन यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ठीक है। बस इसमें फर्क यहीं पे है, है कि ये यहाँ पर मैक्स हम यूज कर रहे हैं, वहाँ पे सम यूज कर रहे हैं, और अगर हमें प्राइस का एवरेज निकालना है तो केवल हम क्या करेंगे, फ़ंक्शन एवीजी यूज कर लेंगे, ठीक है। केवल यहाँ पर फ़ंक्शन हम क्या यूज कर लेंगे, एवीजी फ़ंक्शन यूज कर लेंगे। एवीजी अगर प्राइस की बात करें, प्राइस फ्रॉम प्रोडक्ट और सेलेक्ट, तो यहाँ पर क्या होगा, एवरेज ऑफ द प्राइस जो है आपके सामने आउटपुट के रूप में आ जाएगा। तो ये सारे फंक्शंस हैं। और इसके अलावा मॉड, पावर, राउंड, अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका कोई रिमेनिंग पार्ट बचा होगा उसको कराया जाएगा। जैसे सबसे पहला क्वेश्चन है, कौन सा स्लाइड शो करना है मानसा, प्लीज टेल। देखिए राउंड फ़ंक्शन में क्या होता है ना कि हम वहाँ पर जो यूज करते हैं नंबर के साथ डेसिमल प्लेसेस कितना आप राउंड करना चाहते हैं, नियरेस्ट इंटीजर को राउंड करना चाहते हैं या दो प्लेसेस तक राउंड आप राउंड कर रहे हैं या तीन प्लेसेस तक राउंड कर रहे हैं, वो डिपेंड करता है।
स्टार लगाना इसलिए जरूरी है कि वो टोटल, आ, जो है सबको काउंट करेगा उसमें सबको। यहाँ पर देखेंगे what is SQL server. SQL server is a relational database management system. SQL server is a software whose main purpose is to store and retrieve data. SQL Server is a highly secure server and does not allow any database file manipulation during execution. All of the above answer होगा। तो SQL Server किसका है? हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था, SQL Server है माइक्रोसॉफ्ट का। और RDBMS, RDBMS यहाँ पर इसलिए इसे कहा जाता है relational database management system, because ये रिलेशन पे बेस्ड है और टेबल पर आधारित है। It was created to compete with the MySQL and Oracle databases. उसके कंपटीशन में माइक्रोसॉफ्ट का ये प्रोडक्ट है। ओके शानवाज जी, जरूरत को देखते हुए ही तो कराया जा रहा है, वरना तो एनसीईआरटी में बहुत कम ही दिया था। नेक्स्ट है which of the following is not a valid SQL type. Data type हम लोगों ने पढ़ा था, उसमें इसमें से कौन सा वैलिड डेटा टाइप नहीं है? Float, numeric, decimal, character. Decimal कोई डेटा टाइप नहीं है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है which of the following is not a DDL command. Which of the following is not a DDL command.
अपडेट, ठीक है, इसमें ट्रंकेट, ऑल्टर, क्रिएट, इसमें अपडेट जो है ये डेटा मैनिपुलेशन का कमांड है, डीएमएल का कमांड है अपडेट। ओके, तो डीडीएल कमांड का मतलब कल भी हमने बताया था कि डीडीएल कमांड का यूज होता है स्ट्रक्चर के लिए। किसके लिए? स्ट्रक्चर के लिए, डेटाबेस के स्ट्रक्चर प्रोवाइड करने के लिए टेबल को, ठीक है। स्कीमा का मतलब भी स्ट्रक्चर ही होता है, तो इसलिए यहाँ पर structure of the database, table and schemes. जैसे हम कोई डेटाबेस पहले क्रिएट करते हैं, उसके अंदर टेबल क्रिएट करते हैं, ओके। तो यहाँ पर आप देखेंगे डीडीएल कमांड का यूज क्या है, तो स्ट्रक्चर। जो लोग कल नहीं थे ध्यान थोड़ा सा ज्यादा देंगे। डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज इसे कहा जाता है। Define the structure of the database, table, schema, etc. It enable us to perform the operations like create, जैसे हमने कल किया भी था, create database, create table, okay. उसके बाद यहाँ पर drop, drop table, table name, ठीक है, ऑल्टर, रीनेम, ट्रंकेट, ये जो यूज किए जाते हैं। अपडेट कमांड क्या है, ये मैनेज करने के लिए डेटा जो स्टोर्ड है डेटाबेस में उसको मैनेज करने के लिए, मतलब अपडेट करने के लिए यहाँ पर यूज किया जाता है, ठीक है, अपडेट स्टेटमेंट को। और ये एग्जाम्पल किसका है, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज का। इवन आप बात करेंगे तो इंसर्ट, डिलीट, ये सब किसके लिए, डेटा को मैनेज करने के लिए। अगर हम डेटा को इंसर्ट करना चाहते हैं, डेटा डिलीट करना चाहते हैं या डेटा को अपडेट करना चाहते हैं, तो हम इन कमांड्स का यूज करते हैं, अपडेट, इंसर्ट, डिलीट। तो इसलिए इसको कहा जाता है data manipulation, data manipulation language की कमांड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में है which of the following are TCL commands. एक कंफ्यूजन कल आप लोगों का था डिलीट में और ट्रंकेट में। देखिए डिलीट में क्या होता है कि डिलीट में हमें वेयर क्लॉज का यूज करना पड़ता है। डिलीट करने के लिए हमें वेयर क्लॉज, मतलब हमें किसी रिकॉर्ड को डिलीट करना हो, ठीक है, मतलब कहीं कुछ भी डिलीट करना हो, अगर हमें डिलीट करना है तो हमें वहां पर वेयर क्लॉज यूज करते हैं, मतलब यूनिकली डिफाइन करते हैं या किसी टेबल को। बट यहाँ पर ट्रंकेट में क्या करते हैं, वेयर क्लॉज का यूज नहीं करते हैं। Which of the following are TCL commands? Transaction control language, commit and rollback, update and truncate, select and insert, grant and revoke.
ग्रांट एंड रिवोक आपका क्या है? डेटा कंट्रोल लैंग्वेज है कि ग्रांट करना और उसको वापस लेना, मतलब प्रिविलेज को ग्रांट करने के लिए और प्रिविलेज को रिटर्न वापस लेने के लिए इसका यूज किया जाता है। डेटा कंट्रोल लैंग्वेज है। कॉमिट एंड रोल बैक ये यूज किया जाता है, और सेव पॉइंट भी यहाँ पर होता है। कॉमिट, रोल बैक और सेव पॉइंट ये ट्रांजेक्शन्स में यूज होता है, ट्रांजेक्शन कंट्रोल लैंग्वेज। ठीक है, कॉमिट, रोल बैक और सेव पॉइंट हमने कल ही पढ़ा था। नेक्स्ट है, which statement is used to delete all rows in a table without having the action logged. Which statement is used to delete all rows in a table? Table के सभी रो, रो, सभी रोज को डिलीट कर देता है without having the action logged. Delete, remove, drop, truncate. Answer क्या होगा? ट्रंकेट। यहां पर देखेंगे ट्रंकेट स्टेटमेंट क्या करता है? It remove all the rows in a table without logging the individual row deletions. मतलब एक एक करके या किसी भी इंडिविजुअल के रो को डिलीट ना करके पूरे ही क्या करता है, टेबल को के सभी रो को डिलीट कर देता है। और इसको इसलिए स्टेटमेंट में कुछ ऐसा क्वेश्चन था, it uses fewer system and transaction log resources which makes it execution fast. ये स्टेटमेंट कहाँ किसके जैसा है? डिलीट के जैसा है। बट हमने अभी थोड़ी देर पहले क्या बताया, डिलीट स्टेटमेंट यहाँ पर similar to delete statement, but यहाँ पर आप यहाँ पर क्या करेंगे, statement without the where clause. Delete में वेयर क्लॉज का यूज किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर वेयर क्लॉज आपको डिलीट में यूज करना पड़ता है। नेक्स्ट है SQL views are also known as, SQL views are also known as simple tables, virtual tables, complex tables, actual tables. देखिए व्यूज हम कैसे करते हैं, किसी टेबल को व्यू करने के लिए हम क्या लिखते हैं, select star from, select star from table name दे देते हैं।
इसको कहा जाता है वर्चुअल टेबल। वर्चुअल टेबल इसलिए कहा जाता है कि जो भी टेबल आप व्यू करते हैं एसक्यूएल में, टेबल उस तरीके से नहीं होता है, डेटा उस तरीके से स्टोर नहीं होता, उस तरीके से वो प्रेजेंट जरूर होता है, बट एक्चुअल रूप से स्टोरेज में डेटा को उस तरीके से स्टोर नहीं किया जाता है। तो वो क्या है, एक वर्चुअल टेबल है। ठीक है, virtual table is a answer. Next है, how many primary keys, primary keys can have in a table. एक टेबल में कितने प्राइमरी की हो सकते हैं? डिलीट का स्ट्रक्चर तो सिंपल है, delete from table name where condition. Delete के लिए क्या यूज होता है, delete from table name where clause, और वहाँ पर क्या देते हैं हम, कंडीशन देते हैं। Delete from table name where, यहाँ पर जो कंडीशन आप दे रहे हैं वो कंडीशन दे सकते हैं, ये यूज होता है। How many primaries can have a table, तो ओनली वन। ऑप्शन क्या होगा, A only one. Next question क्या है, which data type can store unstructured data in a column. Which data type can store unstructured data in a column. देखिए यहाँ पर यूज होता है रॉ, मैंने बताया नहीं है बट क्वेश्चन के फॉर्म में मैं बता रहा हूं आपको। कैरेक्टर, न्यूमेरिक, वेरकैर, ये सब क्या है, स्ट्रक्चर्ड डेटा को स्टोर करता है, और ये रॉ अनस्ट्रक्चर्ड। यहाँ पर देखेंगे raw type, raw data type store variable length binary data that can be queried and inserted but not manipulated. इसका मैक्सिमम लेंथ कितना होता है, thirty two, two thousand seven hundred sixty seven. Character आपको पता है कि फिक्स लेंथ कैरेक्टर को स्टोर करता है। Character store the character data in a fixed length, तभी हम क्या देते हैं, तभी हम बिल्कुल मिल रहा है Deepak. We can have more than one primary key, ऐसा कैसे हो सकता है? Numeric stores numeric values only, varchar stores variable string data in a fixed length, its max, maximum length is four thou-, 4000 bytes. 4000 bytes इसका मैक्सिमम लेंथ होता है। ओके, यहाँ बाइट्स में इसका वैल्यू दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not constraint in SQL? Primary key, not null, check, union. दो प्राइमरी की होगा एक टेबल में, तो रो को आइडेंटिफाई कौन करेगा जब दो प्राइमरी की होगा तो? दो कैंडिडेट की हो सकता है, तीन कैंडिडेट की हो सकता है, बट प्राइमरी की तो एक ही होगा। अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि how many candidates key can be present in a table, तो वो डिपेंड करता है, फिक्स नंबर नहीं है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है। यहाँ पर जो होता है कॉन्स्ट्रेंट, जो रूल डिफाइंड होता है, प्राइमरी की हो सकता है, not null हो सकता है, यूनियन हो सकता है, यहाँ पर चेक जो है वो नहीं हो सकता। आंसर क्या हो जाएगा? Option C, check. यहाँ पर देखेंगे कॉन्स्ट्रेंट क्या करता है, रूल स्पेसिफाई करता है कि जो रूल एक पार्टिकुलरली, मैंने जो विजेता बताया था वो, वो उसके हिसाब से बताया था, मतलब डिजिट्स के हिसाब से बताया था, बाइट्स के हिसाब से नहीं बताया था उस समय। Constraint specifies the rule to allow और to restrict what data is to be stored in table. Constraint क्या होता है? Constraint what rule should be imposed. Okay, और यहाँ पर एक सेकेंड, एक सेकेंड, हमने थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक कर दिया, आपको बता दिया। यूनियन तो होता है आपके वहाँ पे ज्वाइन करने के लिए, यूनियन नहीं होगा, प्राइमरी की, not null और चेक हो सकता है। तो कॉन्स्ट्रेंट में क्या हो सकता है? प्राइमरी की, not null, check, ये कंस्ट्रेंट हो सकते हैं। और यूनियन क्या है? एक ऑपरेटर है। यूनियन एक ऑपरेटर है जो क्या करता है, रिजल्ट्स को कंबाइन करने के, के लिए यूज होता है। ठीक है, रिजल्ट्स को कंबाइन करने के लिए इसको करेक्ट कर लीजिए। ठीक है, हाँ, यूनियन एक ऑपरेटर है जो कंबाइन करता है दो या दो से अधिक रिजल्ट्स को मल्टीपल सेलेक्ट क्वेरीज से into a single result set. ठीक है, ओके। नेक्स्ट है which of the following is not a valid aggregate function? Count, compute, sum, max. Count, sum, max जो मैक्सिमम को डिस्प्ले करता है, काउंट जो टोटल नंबर ऑफ रोज को काउंट करके डिस्प्ले करता है आउटपुट के रूप में, सम एंड मैक्स। यहाँ पर आंसर कंप्यूट बिल्कुल सही होगा। ठीक है, कंप्यूट जो है वो कोई फंक्शन यहाँ पर नहीं है, काउंट है, सम है, मैक्स है। ठीक है, कैलकुलेशंस में आपको पता है मैथमेटिक्स फंक्शंस, एग्रीगेट फंक्शंस का यूज किया जाता है। Multiple values return the output in a single value, select statement के साथ इसका यूज किया जाता है। काउंट, सम, मैक्स ये सब किसके साथ यूज होता है? अभी हमने, अभी हमने क्या पढ़ा यहाँ पर सेलेक्ट स्टेटमेंट के साथ यूज हुआ था। ये सभी हमने अभी तो देखा था एग्जाम्पल। ओके, एंड उसके बाद in which of the following cases a DML statement is not executed? In which of the following cases a DML statement is not executed? Data manipulation language statement जो है <coughs> एग्जीक्यूट नहीं होगा किस केस में? When existing rows are modified, when a table is deleted, when some rows are deleted, all of the above. देखिए इसका आंसर होगा when a table is deleted. अगर टेबल एग्जिस्ट नहीं करता है तो डेटा मैनिपुलेशन स्टेटमेंट का यूज यहाँ पर और कोई कंडीशन नहीं दिया है ना। आपसे सिंपली क्या पूछा गया है? आपसे सिंपली पूछा गया है कि which of the following cases DML statement is not executed. Data manipulation language के स्टेटमेंट्स को होगा वो यूज नहीं होगा। तो आपके इस केस में क्या आंसर करना है आपको?
Table is deleted, when a table is deleted, option B is right. Okay, तो बस एक छोटे से ब्रेक, उसके बाद आगे के पॉइंट्स पढ़ेंगे। डीएमएल स्टेटमेंट का यूज क्या है? To access and manipulate the data in existing table. Okay, and उसके बाद therefore it cannot be used in a table deletion. देखिए यहाँ पर जैसे कि अगर हम बात करें कि, आप में से कई लोगों ने पूछा कि सर हैविंग क्लॉज आपने नहीं बताया, क्लॉज तो बहुत सारा है, तो क्लॉज की अगर हम बात करें, क्लॉज है और यहाँ पर थोड़े से हमें पढ़ना है ज्वाइन के बारे में, ज्वाइन से क्वेश्चन बन जाता है। तो थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर देखेंगे एक इम्पोर्टेंट जो हम लोग बात कर रहे थे चेक कॉन्स्ट्रेंट की, ठीक है। तो आ गए आप सभी लोग। कॉन्स्ट्रेंट जो है हम लोग अप्लाई करते हैं जब टेबल को क्रिएट करते हैं उसी टाइम। तो कॉन्स्ट्रेंट में जैसे अलग-अलग कॉन्स्ट्रेंट हम लोग लगाते हैं, जैसे यहाँ पर कॉन्स्ट्रेंट की हम बात कर रहे हैं, किस कॉन्स्ट्रेंट की? चेक कॉन्स्ट्रेंट की। तो चेक कॉन्स्ट्रेंट का क्या यूज है इसको थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं क्योंकि ये नहीं हुआ था। सबसे पहले अगर हमने कोई टेबल क्रिएट किया है, ठीक है, क्रिएट टेबल, मान लीजिए हमने स्टूडेंट के टेबल पर ये चेक कॉन्स्ट्रेंट अप्लाई करना है, ठीक है, स्टूडेंट के टेबल पे चेक कंस्ट्रेंट अप्लाई करना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, रोल नंबर इंट, हम चाहें तो स्पेसिफाई कर सकते हैं यहाँ पर इंट टेन, यहाँ पर एक कांस्टेंट हमने लगा दिया नॉट नल, ठीक है। तो ये भी एक कंस्ट्रेंट है जो हमने क्या लगा दिया, नॉट नल, मतलब रोल नंबर का वैल्यू नल नहीं हो सकता, ठीक है। उसके बाद हम इसमें क्या अप्लाई कर सकते हैं, नेम वायरकेयर ट्वेंटी, ठीक है, या जो भी ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी। और इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, एज, एज हमेशा क्या होता है, इंटीजर में होता है, तो इंटीजर हम यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं एज इंट, और यहाँ पर हम चेक कांस्टेंट अप्लाई कर सकते हैं। चेक, यहाँ पर हम क्या कांस्टेंट लगा सकते हैं, चेक कांस्टेंट। चेक कांस्टेंट में हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे कोई कंडीशन दे सकते हैं। कंडीशन जैसे कि एज 18 वर्ष से ज़्यादा होना चाहिए, एज मतलब कुछ भी, एज 20 वर्ष से ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पर हम कंस्ट्रेंट क्या अप्लाई कर सकते हैं, age should be greater than 18, ठीक है। तो यहाँ पर हम कांस्टेंट अप्लाई कर दिए। तो ये कांस्टेंट क्या है, चेक कांस्टेंट है। यहाँ पर हम जो है इसको क्लोज करेंगे, एक और यहाँ पर ब्रैकेट लगेगा ना, ये तो हो गया चेक कांस्टेंट के लिए, एक ब्रैकेट जो यहाँ पर हमने ओपन किया था SQL स्टेटमेंट के लिए। तो ये जो होगा एक तरीके से आपको हमने क्या बता दिया कि चेक कांस्टेंट कब हम अप्लाई करते हैं, जब किसी कंडीशन को हम किसी भी आ, उसमें मतलब किसी कॉलम में कोई कंडीशन लगाना चाहते हैं, तो यहाँ पर हम इसको क्या कर सकते हैं। ये टेबल जो है इसमें कौन-कौन सा एट्रीब्यूट है, यहाँ पर एक रोल नंबर एट्रीब्यूट है, यहाँ पर नेम है और यहाँ पर क्या है, एज है। रोल नंबर, नेम, एज है, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या लगा दिया कि रोल नंबर जो है ये not null constant लगा दिया, मतलब ये हमेशा इंटीजर का वैल्यू होगा, नल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर एक एट्रीब्यूट हम प्राइमरी की के रूप में यूज करते हैं। उसके बाद नेम है, उसके बाद यहाँ पर हमने क्या लगा दिया, इंटीजर लगा दिया, एज लगा दिया। तो एज यहाँ पर क्या होगा कि 18 वर्ष से ज़्यादा होगा तभी जाकर के आप यहाँ पर आपका रिकॉर्ड मेंटेन होगा। तो यहाँ पर हमने स्टूडेंट टेबल में इसको अप्लाई किया, तो ये चेक कांस्टेंट है। मेरे ख्याल से चेक कांस्टेंट के बारे में आपको पता चल गया होगा, बताइए check constraint is clear? Constraint में आपको हमने क्या बताया, एक नॉट नल या कांस्टेंट एक हो सकता है यूनिक, क्या हो सकता है यूनिक, एंड उसके बाद primary key constraint, foreign key constraint and check constraint. Okay, प्राइमरी की भी रख सकते हैं नॉट नल के जगह पे बिल्कुल रख सकते हैं, प्राइमरी की भी रख सकते हैं। यहाँ पर नॉट नल हमने रखा, बट यहाँ प्राइमरी की भी आप रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Yes, but so another query related to it. Yes, we can use multiple constraint. Deepti, इसमें कितना भी कॉन्स्ट्रेंट हम यूज कर सकते हैं। यहाँ पर हमने दो कंस्ट्रेंट तो यूज किया ही है ऑलरेडी इसी टेबल में। इसी टेबल में हमने क्या किया, यहाँ पर रोल नंबर के लिए अलग कॉन्स्ट्रेंट यूज कर लिया, हम नेम के लिए अलग यूज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने एज के लिए क्या यूज किया, चेक। तो हम मल्टीपल कॉन्स्ट्रेंट को यूज कर सकते हैं एक ही टेबल में। ओके, कौन पूछ रहा है किस लैंग्वेज का कमांड है भैया, किस लैंग्वेज का कमांड पढ़ रहे हैं हम लोग? एक साथ किसी एक एट्रीब्यूट में हम एक कॉन्स्ट्रेंट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। It is mandatory to define constraint for each attribute of a table. No, it's not mandatory. अगर आप कॉन्स्ट्रेंट, अगर कोई रूल इंपोज करना चाहते हैं तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ओके ओके, तो बस आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा थोड़े देर और क्लोज करना पड़ेगा। तो अब हम बात कर रहे थे किसकी, इसके अलावा आपका जो रिमेनिंग पार्ट रहता है अब चलिए काम करते हैं, कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं आज, ओके। आ, कुछ क्वेश्चंस जो मिक्स टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं और उसके बाद जो होगा इसका, क्योंकि छोटा-छोटा हिस्सा बचा हुआ है आपका, छोटा-छोटा हिस्सा जो है इसको थोड़ा सा आपको कराना पड़ेगा अलग से, क्योंकि मैंने आपको डीसीएल कमांड्स बता दिया, इसका डेटा टाइप हो गया, कीज हो गया था। आप लोग मुझे एक बार बताइएगा कि मतलब आपके एंड से क्या-क्या इसमें और कराना है हमें, एक बार आप लोग भी बताइए मुझे ताकि मैं नोट कर लूँ। Primary key, data abstraction, okay, normalization, okay, एक सेकेंड। हम्म, मेरे अकॉर्डिंग आपका जो बचता है, एक तो सी सी प्लस प्लस भी आएगा, बिल्कुल आएगा, थोड़ा बहुत क्वेश्चन तो वहाँ से आएगा। हम्म, चलिए मैं एक बार आपको बता दूँ जो आया है हमारे पास बहुत सारे लोगों से इनपुट। एक तो एसिड प्रॉपर्टी, चलिए नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन, ज्वाइन, ठीक है, अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं और ये जो है, हाँ एमसीक्यू करवाते हैं, एक सेकेंड रुक जाइए, just give me a second. एक तो एक दो क्वेश्चन ये बचा हुआ है, इसको कर लीजिए, उसके बाद नेक्स्ट फाइल मैं ओपन करता हूँ। एक क्वेश्चन है, command that lets you change one or more field in a table is. A command that lets you change one or more field in a table is modify. Next है, fill in the blanks defines rules regarding the values allowed in columns and is the standard mechanism for enforcing data database integrity. Fill in the blanks defines rules regarding the values allowed in columns and is a standard mechanism for enforcing database integrity. This is constraint. अब हम लोग मिक्स्ड एमसीक्यूज कुछ करेंगे और वो भी रैपिड फायर टाइप। एक सेकंड में इसको कन्वर्ट कर दो पीडीएफ में, उसके बाद ये क्वेश्चन आई होप आप लोग, अ, नहीं प्रैक्टिस किए होंगे या किए भी होंगे तो इसको एक बार रैपिड फायर में फास्ट तरीके से कर लेते हैं। चलिए क्वेश्चन का आंसर दीजिए जल्दी जल्दी से, fast. Python support object oriented structured programming as well as object oriented structured programming, functional programming, all of the above. Answer क्या होगा? Option 4, all of the above. Next question है, which of the following function is a built in function in Python? Python हुआ नहीं है बट आपको थोड़ा सा ये बेसिक क्वेश्चन है। Which of the following function is a built in function in Python? Factorial, print, seed, square root. यहाँ पर देखिए प्रिंट फंक्शन है, ये बिल्ट इन फंक्शन है, ऑप्शन 2। नेक्स्ट है, which of the following is a feature of Python doc string?
Which of the following is a feature of Python doc string? In Python, all functions should have a doc string. Doc string can be accessed by the doc attribute on objects. It provides a convenient way of associating documentation with Python modules, functions, classes, and methods, all of the above mentioned. All of the above mentioned is the right answer. Next question है, which of the following has the highest precedence in the expression? किसी भी पाइथन के एक्सप्रेशन में प्रेसिडेंस जो होता है वो क्या होता है? आप याद रखेंगे एक बात, P E M D A S होता है। P for parenthesis, E for exponential, M for mod, division, addition, subtraction. तो यहाँ पर पैरेंथेसिस का हाईएस्ट प्रेसिडेंस होता है, ठीक है। नेक्स्ट होता है, मैंने नहीं पढ़ाया वैसे मिक्स क्वेश्चन में कुछ क्वेश्चन है, आगे पढ़ाया जाएगा। Okay, system call are usually invoked by using software interrupt, polling and indirect jump, a privileged instruction. System calls are usually invoked by using system calls are usually invoked by using software interrupt. Answer 1. Next है, the refreshing rate of dynamic RAM in the range of, the refreshing rate of, the refreshing rate of dynamic RAM is in range of 500 millisecond to 1 second. Answer is option 4. Next है, the solution to critical section problem is mutual exclusion, progress and bounded waiting. The statement is true, statement is false, true, statement is contradictory, all of the above. The statement is true. Statement is true. Solution to critical section problem is mutual exclusion, progress and bounded waiting. Next is the address of the first element of array is called. The address of the first element of array is called first address, base address, initial address, location address. इसको कहा जाता है base address. Option 2 is right, base address. Next है the process of creating instances from class is known as. The process of creating instances from class is known as.
This is known as instantiation. क्या कहा जाता है ये? इंस्टेंशिएशन होता है क्लास से ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के प्रोसेस को, because process, अ, यहाँ पर क्लास से ऑब्जेक्ट क्रिएट करने की, क्योंकि ऑब्जेक्ट क्या इंस्टेंस ऑफ क्लास है। नेक्स्ट है if communication software can be called traffic cop of a micro communication system then what should the modem be called? Park, bridge, interface, link. Communication software को अगर ट्रैफिक कॉप कहा जाएगा तो माइक्रो कम्युनि-, अ, माइक्रो कम्युनिकेशन सिस्टम का तो मोडेम को कहा जाता है ब्रिज, क्योंकि ये क्या करता है, ट्रांसलेटर का काम करता है, एनालॉग से डिजिटल में, डिजिटल से एनालॉग में कन-, कन्वर्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, communication between computers is almost always, communication between computers almost always it's a parallel communication. Next है the term operating system means, the term operating system means a set of programs which control computer working, the way the computer operator works, conversation of high level language into machine, the way floppy disk. Option 1 is right. Next question है the part of the machine level instruction which tells the central processor what to be done is. The part of central processor, देखिए दो भाग होता है इसका, ऑप कोड और ऑपरांड। क्या होता है? ऑप कोड और ऑपरांड। तो ऑपरेशन कोड होता है जो ये कहता है कि क्या करना है, what instruction, मतलब इंस्ट्रक्शन का जो फर्स्ट पार्ट होता है वो ऑप कोड होता है, सेकंड पार्ट ऑपरांड होता है। In serial processing if run time errors are detected the state of the machine can be examined and modified by means of console switches और with the assistance of a program called. Run time error अगर डिटेक्ट होता है तो वो किससे पता चलता है? तो डिबगर से पता चलेगा। किससे पता चलेगा? डिबगिंग, मतलब आंसर क्या होगा? डिबगर। नेक्स्ट है fill in the blanks is preferable in systems requiring low power consumption. Preferable in systems requiring low power consumption. Answer is CMOS, complementary metal oxide semiconductor. Option 3 is right, complementary metal oxide semiconductor. Next, the technique for sharing the time of a computer among several jobs which switches jobs so rapidly such that each job appears to have a computer to itself.
It's time sharing. Time sharing. Next question, transaction. Fill in the blanks. Transactions are या transaction collection of operations that form a single logical unit of work are called transaction. Collection of operations that form a single logical unit of a work are called transaction. Is a unit of program execution that accesses and possibly, possibly updates various data items. Transactions consist of all operations executed between the begin and end of the transaction, all of the above. Answer is all of the above, option 4. Next, a list of a finite number of homogeneous data elements is called stack, queue, array, linked list. Array. Okay. Next, ER model is used in fill in the blanks phase. ER model is used in fill in the blanks phase. Conceptual database, schema refinement, physical refinement, applications and security. It is used in conceptual database. Option 1 is right. Next है the real brain of an artificial intelligence system is referred to as. The real brain of an artificial intelligence system is referred to as expert system कहा जाता है इसे। क्या कहा जाता है? Expert system. Next है what are the two main type of, what are the two main types of functions. Function के दो टाइप कौन होते हैं? एक होता है बिल्ट इन फंक्शन और एक होता है user defined function. Built in function and user defined function. Next है what is artificial intelligence. Artificial intelligence एक फील्ड है जो एम करता है to develop intelligent machines. Intelligent machines मतलब जो ऑटोमेशन या इंडस्ट्रियल कंट्रोल सिस्टम, ऑटोमेशन या एक्सपर्ट सिस्टम, ये सब इंटेलिजेंट मशीन्स के एग्जांपल है। What is blockchain? What is blockchain?
A blockchain is a decentralized distributed digital ledger consisting of records called blocks. Option one, blockchain जो टेक्नोलॉजी होता है वो based on the decentralised distributed और डिजिटल लेजर होता है, जिसमें रिकॉर्ड्स को ब्लॉक्स कहा जाता है, इसलिए ब्लॉक यहाँ पर क्या कहते हैं, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। नेक्स्ट है what is cloud computing? What is cloud computing? Satyendra Kumar कह रहे हैं फालतू का क्वेश्चन है सब, भैया फालतू का है तो आप मत करो, फालतू ही लगेगा। देखिए क्लाउड कंप्यूटिंग, देखिए क्लाउड क्या होता है, स्टोरेज स्पेस जो रिमोट, रिमोट प्लेस पे है, मतलब आप डेटा को एक्सेस, डेटा स्टोर कर रहे हैं, डेटा को एक्सेस कर रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं, डाउनलोड कर रहे हैं। तो यहाँ पर cloud computing means provide services like storage, servers, database, networking etc, that is known as cloud computing. ठीक है। Who is making the web standard? Web standard जो बना रहा है वो कई सारे कंपनियों का एक एसोसिएशन है जिसका नाम है world wide web consortium. World wide web consortium Tim Berners Lee के द्वारा स्टार्ट किया गया था। किसके द्वारा? टिम बर्नर्स-ली जो डब्ल्यू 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 के फाउंडर हैं, उन्हीं के द्वारा डब्ल्यू थ्री सी कहा जाता है इसे। डब्ल्यू थ्री सी मतलब वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम। ठीक है, ओके।